आप में से ज़्यादातर स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनके पेरेंट्स उन्हें बात बात पर टोकते रहते हैं कि ऐसा करो, वैसा मत करो, यहाँ मत जाओ, वहाँ मत जाओ, पबजी मत खेलो, व्हाट्सएप फेसबुक मत चलाओ। ऐसे ही दौर से एक लड़की गुजरती है जिसका नाम है amanda. हाँ जी, बहुत ही ब्यूटीफुल पोएम है जिसे लिखा है ऑस्ट्रेलियन ऑथर रॉबिन क्लेन ने, जो स्पेशली बच्चों और अडल्ट्स के बारे में ही लिखती हैं। आज के इस लेक्चर में हम line by line explanation of the poem सीखेंगे, extra questions of the poem and the summary of the poem भी सीखेंगे, यानी कि एक ही वीडियो में आपको सब कुछ मिलेगा। सो लेट्स स्टार्ट। इसके जो स्पीकर uh, हैं इस पोएम में, it's one of the parents of Amanda, it may be mother और father, but most probably her mother. पहले लाइन है, don't bite your nails Amanda, don't hunch your shoulders Amanda, stop that slouching and sit up straight Amanda. इसमें उसकी मदर कहती हैं कि amanda अपने नाखून मत काटो। भाई नाखून काटना तो अच्छी बात है, लेकिन क्यों? यहाँ पर वर्ड है बाइट। बाइट का मतलब है मुंह से काटना। अक्सर स्टूडेंट्स की आदत होती है कि वो काटते रहते हैं, जो कि बैड मैनर है। बैड मैनर तो है ही, लेकिन साथ ही साथ जो नाखूनों के अंदर गंदगी होती है वो हमारे पेट में चली जाती है और जिसकी वजह से हम बीमार पड़ सकते हैं। Don't hunch your shoulders Amanda. Hunch का मतलब है जिस कुबड़ को आगे करना, ऐसे अपने कंधों को मत झुकाओ Amanda. Stop that slouching. Slouching का मतलब है आलस में झुककर ऐसे बैठना, ऐसे झुककर मत बैठो, सिट अप स्ट्रेट, सीधा बैठो amanda. सो इन अपनी मम्मी की, अपने माँ बाप की ऐसी बातों से परेशान होकर जो रेपुंजल है वो अलग ही दुनिया में चली जाती है। क्या सोचती है? There is a languid emerald sea where the sole inhabitant is me, a mermaid drifting blissfully. वो सोचती है, पहले मैं इसके वर्ड मीनिंग बताता हूँ। लैंग्विड होता है मूव स्लोली, एमरोल्ड होता है पन्ना, precious stone, specially green colour, green colour का एक स्टोन होता है। इनहेबिटेंट होता है निवासी, सोल होता है अकेला, मरमेड होता है मत्स्य स्त्री जिसका अपर पार्ट जो है एक वुमन का और निचला पार्ट जो है एक फिश का है। और ड्रिफ्टिंग होता है to move with the current of the water, धारा के साथ बहना। और ब्लिसफुली होता है एक्सट्रीमली हैप्पी। यहाँ पर amanda अपने आप को कल्पना करती कि काश मैं एक मत्स्य स्त्री होती, एक जल परी होती, नीले हरे हरे समुंदर में मैं अकेले ही होती, वहाँ पर परेशान करने वाला कोई नहीं होता और पानी की धारा के साथ साथ मैं वहाँ पर तैरती। वो इसलिए कहती है कि उसे अकेलापन पसंद है क्योंकि उसके माँ बाप उसे बार बार टोकते रहते हैं। Second question, Did you finish your homework Amanda? Did you tidy your room Amanda? I thought I told you to clean your shoes Amanda. फिर कहते हैं क्या तुमने अपना होमवर्क कर लिया amanda? क्या तुमने अपना रूम साफ कर लिया? टाइडी मतलब क्लीन, साफ करना। आई थॉट आई टोल्ड, मैंने, मैं सोचती हूँ कि मैंने तुम्हें अपने जूते साफ करने के लिए बोला था amanda. फिर amanda जो है अपने ही वर्ल्ड में चली जाती है। वो कहती है I am an orphan roaming the street, I pattern soft dust with my hushed bare foot. The silence is golden and the freedom is sweet. इसमें amanda कहती है कि इससे अच्छा तो मैं अनाथ होती तो ही अच्छा था। अनाथ मतलब ऑर्फन का मतलब जिसके माँ बाप ना हो। तो उसमें कल्पना करती है कि काश मैं अनाथ होती, गलियों में घूमती आज़ाद, मुझे टोकने वाला कोई नहीं होता। आई पैटर्न सॉफ्ट डस्ट भी, जैसे जहाँ पर धूल मिट्टी है वहाँ पर मैं पैटर्न आकृति बनाती, आकार बनाती, विद my हस्ट यानी कि साइलेंट बेयर फुट, नंगे पैर से वहाँ पर मैं घूमती और आकृतियाँ बनाती, यानी कि केयर फ्री होकर घूमना। द साइलेंस इज गोल्डन, जो, अ, शांत है, जो साइलेंस है, चुप्पी है, वो गोल्डन है। And the freedom is sweet, और फ्रीडम, स्वतंत्रता, आज़ादी जो बहुत ही मधुर होती है। नेक्स्ट स्टेंजा में don't eat that chocolate Amanda, remember your acne Amanda, will, will you please look at me when I am speaking to you Amanda. वो चॉकलेट मत खाओ amanda, याद करो पिछली बार तुमने चॉकलेट खाई थी, तुम्हारे चेहरे पर कील मुहासे हो गए थे। क्या तुम मेरी तरफ देखोगी जब मैं तुमसे बात कर रही हूँ amanda? तो बड़ा बड़ा बुरा फील महसूस करती है amanda इसमें। फिर वो सोचती है कि काश I am Rapunzel, I have not a care, काश मैं रेपुंजल होती, मुझे किसी चीज़ की परवाह नहीं होती। अब यहाँ पर रेपुंजल वर्ड है। रेपुंजल एक स्टोरी में एक बहुत ही लवली गर्ल है जिसे विच ने एक जंगल में, यानी कि जादूगर ने जंगल में टावर के अंदर कैद कर लिया था। और रेपुंजल के बहुत ही गोल्डन कलर, कलर के लंबे बाल होते हैं। वो अपने बालों को नीचे गिरा देती, जादूगरनी उसके ऊपर चढ़ के उस पर टावर पे चली जाती। तो एक दिन वहाँ से राजकुमार गुजरा, उसने देखा कि ऐसे ऐसे टावर में जाती है। <clears throat> वो रेपुंजल के प्यार में पड़ जाता है। पीछे से वो आपस में, अ, मिलता है रेपुंजल से, कहता है कि मैं तुम्हें यहाँ से आज़ाद करा दूंगा। जब अगले दिन विच आती है, उसे भनक लग जाती है कि रेपुंजल के मन में किसी स्ट्रेंज व्यक्ति के प्रति प्यार पनप रहा है। वो उसे डेजर्ट में ले जाती है रेपुंजल को, और अगले दिन जब राजकुमार आता है उसे कांटों के ऊपर फेंक देती है, जिसकी वजह से वो अंधा हो जाता है और घूमता घूमता फिर वही रेगिस्तान में पहुंच जाता है। वहाँ पर जब रेपुंजल की आवाज़ सुनता है दोनों आपस में मिलते हैं। जब रेपुंजल खुशी के मारे आंखों से आंसू गिरते हैं उसकी आंखों में, तो वो ठीक हो जाता है और शादी कर लेता है। सो ये रेपुंजल की कहानी थी। इसमें amanda कहती है कि मैं रेपुंजल होती काश मुझे कोई केयर नहीं होती, चिंता नहीं होती। Life in a tower is tranquil and rare. Tower के अंदर जो लाइफ है बहुत ही शांत होती है और रेयर, बड़ी दुर्लभ होती है। Certainly I will certainly never let down my bright hair. निश्चय ही मैं अपने चमकीले बालों को नीचे नहीं गिराती। कहती है कि जो गलती रेपुंजल ने की थी वो गलती मैं नहीं करती, मैं तो शांति से उस टावर में अपना जीवन यापन करती। Next stanza, stop that sulking at once Amanda, you are always so moody Amanda, anyone would think that I nagged at you Amanda. उसकी माँ कहती है कि सल्किंग, खिजना, इरिटेट होना, amanda खिजना बंद करो, यू आर, तुम हमेशा ही मूडी रहते हो, बात बात पर चिढ़ जाते हो, कोई क्या सोचेगा कि मैंने तुम्हें नैग किया है, डांटा है amanda. सो, ये बहुत ही ब्यूटीफुल पोएम थी। इससे हमें, अ, दो शिक्षा मिलती है कि पेरेंट्स को अपने बच्चों को ज़्यादा डांटना नहीं चाहिए, साथ ही साथ आपको यानी कि स्टूडेंट्स को उनकी स्वतंत्रता का, आज़ादी का ज़्यादा फ़ायदा नहीं उठाना चाहिए। अब इसके क्वेश्चन आंसर्स हम देख लेते हैं। फर्स्ट जो स्टेंजा है, फ-, फर्स्ट क्वेश्चन आता है, name the poem and the poet. So the name of the poem is Amanda and the name of the poet is Robert, Robert Klein. Second question देखते हैं, uh, who do you think speak these lines? It is one of Amanda's parents, most probably her mother. Third question, what does the speaker say and to whom? The speaker asks Amanda not to hunch her soldiers and don't bite her nails. Fourth question, who do these lines refers to? ये पंक्तियां किसने बोली हैं? These lines refers to the little girl Amanda. Next, who is the sole inhabitant of the sea? Amanda is the sole inhabitant of the sea. Second question, stanza, uh, what does the speaker ask Amanda about her homework? The speaker asks Amanda if she has finished her homework. Second, what does the speaker ask Amanda about her, uh, about her room? She asks her if she has cleaned her room. Third, find from the stanza which means the same as clean, जिसका मतलब clean है, it's tidy. Second, ये भी पूछा जा सकता है what do you understand by the word tidy? It means clean. And explain the line I am an orphan. इस लाइन को explain कीजिए। Here it is, uh, Amanda who calls herself an orphan. In fact, she is not an orphan. She longs to be an orphan so that nobody will disturb her or nobody will nag her constantly. Third stanza की बात करते हैं।
What is Amanda asked not to do? She is asked not to eat chocolate. And why? Because she may have again, uh, acne on her face. Second question, what shows that Amanda is not listening to what the speaker is saying? जो स्पीकर कह रहा है आपको कैसे पता चला कि वो उसकी बात सुन नहीं रहा है? Because Amanda is not looking at the speaker when she is speaking. It shows that she is not listening to her. Third, who was Rapunzel? Rapunzel was a lovely girl with long golden hair. Next, what kind of life did she live? वो किस तरह का जीवन यापन जीती थी? She lived a carefree and peaceful life in a tower. अब बात करते हैं नेक्स्ट स्टेंजा की। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा, what does the speaker want Amanda to do? The speaker asked Amanda to stop sulking at once. Second, what poetic device has been used in the first line? Stop and sulking. स की साउंड है, here alliteration is used. Third question, what does the speaker fear people will think about her? कि किस चीज़ का उसे डर है कि लोग उसके बारे में क्या सोचेंगे? The speaker fears that people will think that she nags Amanda. अब इसकी summary के बारे में हम बात कर लेते हैं। अगर कोई क्वेश्चन आता है, what is the central idea of the poem, what is the main theme of the poem, who is Amanda and what type of life does she want to live, यानी कि कोई भी ऐसी टाइप क्वेश्चन इस पोएम से आता है तो उस सभी का एक ही आंसर है। सो चलिए देखते हैं। The poem is about a little girl Amanda. एक amanda के बारे में पोएम है। वूज मदर कॉन्स्टेंटली नैग्ड हर, जिसकी मम्मी उसे बार बार कॉन्स्टेंटली लगातार नैग्ड डांटती रहती है about what to do and not to do, कि क्या करें और क्या नहीं करना चाहिए। She is told not to hunch her shoulders and to sit up straight. उसे कहा जाता है कि कंधे झुका कर ना बैठे, सीधी बैठे। She is told to finish her homework and to tidy her room. उसे ये भी कहा जाता है कि वो जो अपना होमवर्क फिनिश करे और अपने रूम को भी क्लीन करे। She is forbidden from eating a chocolate. उसे चॉकलेट खाने से मना किया जाता है। ऑन द कॉन्ट्रेरी, इसके विपरीत, Amanda wants freedom from all restrictions. Amanda जो सभी तरह की बंधन से आज़ादी चाहती है। She dreams to lead a life of mermaid in the sea. वो समुद्र में एक जल परी की तरह जीवन जीना चाहती है। She feels that an orphan has more freedom than her. वो सोचती है कि एक अनाथ की भी ज़्यादा स्वतंत्रताएं उसकी कंपैरिजन में हैं। She also wish to lead a calm and quiet life in a tower. वो एक टावर में एक बिल्कुल शांत और क्वाइट लाइफ जीना चाहती है। दैट ऑफ रेपुंजल, रेपुंजल की भांति, वेयर नोबडी विल डिस्टर्ब हर, जहां पर कोई भी उसे डिस्टर्ब नहीं करेगा। The poem conveys an important message, ये देती है that children should never be deprived of their freedom, कि उनकी आज़ादी को कभी भी डिप्राइव, वंचित नहीं रखना चाहिए। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
सो आई होप आपको इस वीडियो से काफ़ी मदद मिली होगी। मैंने क्वेश्चंस हम आज हमने short answer type question, summary of the poem, line by line सब कुछ हमने आपको पढ़ा दिया है। सो, मुझे उम्मीद है कि आप इस वीडियो को लाइक तो करेंगे ही, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करेंगे ताकि उनका भी कुछ भला हो जाए। जेलसी नहीं करनी चाहिए, हमें शेयर कर देना चाहिए। So thanks for watching and best wishes.